सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएँ। Welcome to my channel super technology. मेरा नाम मनदीप दुल्ट। दोस्तों, गूगल मीट के रिलेटेड मैं बहुत सी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि अगर आप गूगल मीट की लाइव स्ट्रीम मीटिंग मींस अगर आप up to one lakh people को लाइव करना चाहते हो तो उसके लिए आपने मीटिंग को कैसे स्केड्यूल करना है, कैसे लिंक शेयर करना है, ये सभी देखने के लिए बने रहे मेरी वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं कि इस ऑप्शन को यूज करने के लिए आपके पास जी सूट अकाउंट का होना कंपलसरी है। होस्ट एंड सभी व्यूअर्स एक ही ऑर्गेनाइजेशन से होने चाहिए। अगर आप इस लिंक को किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन के साथ शेयर करते हो तो व्यूअर आपके इस इवेंट को नहीं देख सकेंगे। दोस्तों, पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप विदाउट स्केड्यूल मीटिंग इस ऑप्शन को यूज करना चाहते हो तो आपने यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है and add an in house live stream पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ से भी इस ऑप्शन को यूज कर सकते हो। दोस्तों, जैसे आप यहाँ से हाउस को ऐड कर देते हो तो बॉटम पे आपके पास यहाँ पे लाइव स्ट्रीम का लिंक शो हो जाएगा, तो आप यहाँ पे क्लिक करके भी लाइव का लिंक शेयर कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप इन हाउस लाइव स्ट्रीमिंग को स्केड्यूल करना चाहते हो तो आपने सर्च बार में सर्च करना है गूगल कैलेंडर एंड आपने यहाँ पे गूगल कैलेंडर को ओपन करना है, साइन इन पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे आप साइन इन करोगे तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी क्रिएट की। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करोगे तो आपने यहाँ टाइटल ऐड कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं टाइटल ऐड कर रहा हूँ सुपर Technology live stream. उसके बाद आपके पास यहाँ पे डेट चूज करने की ऑप्शन है तो आपने डेट चूज कर लेनी है, टाइम चूज करना है। अगर आप ऑल डे रिपीट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके ऑल डे रिपीट कर सकते हो, अदरवाइज आपने इसे अनचेक कर देना है। दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रही है ऐड गेस्ट की। आप यहाँ पे क्लिक करके गेस्ट को ऐड कर सकते हो, ईमेल सेंड कर सकते हो। आफ्टर दैट ऑप्शन आ रही है add Google Meet video conferencing. जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके मीटिंग के साथ गूगल मीट इंटीग्रेट हो जाएगी। दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे मीटिंग का लिंक क्रिएट हो गया। अगर आप लाइव स्ट्रीम का लिंक क्रिएट करना चाहते हो तो आपने यहाँ एरो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एरो पे क्लिक करोगे तो आपको सबसे पहले शो होगा मीटिंग आईडी, उसके बाद phone number, more phone numbers भी आप ऐड कर सकते हो। आफ्टर दैट यहाँ पे ऑप्शन शो हो रही है ऐड लाइव स्ट्रीम की। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे एक न्यू लाइव स्ट्रीम का लिंक क्रिएट हो जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक करके इस लिंक को कॉपी कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन आएगी ऐड लोकेशन चूज करने की, तो आप यहाँ पे क्लिक करके लोकेशन को ऐड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन राइट कर सकते हो। उसके बाद आपने सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करोगे तो आपकी मीटिंग आप कैलेंडर में ऐड हो जाएगी। दोस्तों, फिर से इस लिंक को शेयर करने के लिए आपने यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके पास वॉच लाइव स्ट्रीम का लिंक शो हो जाएगा। आप यहाँ पे कॉपी करके इस लिंक को जीमेल के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू, किसी भी सोर्स के थ्रू सेंड कर सकते हो। दोस्तों, जैसे ही आप इस लिंक के थ्रू मीटिंग को ज्वाइन करोगे तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को इनेबल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑप्शन इनेबल हो जाएगी। जस्ट आपने ज्वाइन नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ज्वाइन नाउ पे क्लिक कर दोगे तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी स्टार्ट लाइव स्ट्रीमिंग की। जैसे ही आप यहाँ लाइव स्ट्रीमिंग पे क्लिक करोगे तो आपकी लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगी। जो भी व्यूअर इस लाइव स्ट्रीम के थ्रू कनेक्ट होंगे वो सिर्फ आपको देख सकते हैं, आपको चैट नहीं सेंड कर सकते, ना ही वो अपना कैमरा ऑन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी Google Meet या किसी अदर एजुकेशन ऐप के क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for more technical updates.